अगर आपको बेस्ट टैबलेट लेना है और बजट आपका 10 से बीस हजार रुपए, पच्चीस से ज्यादा टैबलेट और बेस्ट डील्स को कंपेयर करने के बाद बेस्ट टैबलेट बताए हैं बेस्ट बजट में। सारी लिंक डिस्क्रिप्शन में। इस वीडियो के बाद कोई भी कंफ्यूजन नहीं बचेगा। अब ध्यान से सुनो, दस हजार के बजट में ये तीन टैबलेट आपको मिलते हैं। इन तीनों में से ओनर पैड एक्स एट ए ज्यादा अच्छी चॉइस है। इलेवन इंचेस का F H D T F T display है, स्नैपड्रैगन सिक्स एट्टी प्रोसेसर है, एंड्रॉइड फोर्टीन पे काम करता है, चार जीबी रैम है, एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज है और एटी थ्री हंड्रेड एम एच की बैटरी है जो कि डिसेंट बैकअप दे देगी। देखो एक साल की वारंटी मिल जाती है, फोर पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग है, दो स्टार रेटिंग है, बट रिसेंटली लॉन्च हुआ है, ग्यारह हजार में लिस्टेड है, ऑफर के टाइम साढ़े नौ में आराम से मिल जाएगी। बैटरी कैपेसिटी सबसे ज्यादा अच्छी है, डिस्प्ले इसकी बहुत अच्छी है, परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा है और एक सौ अट्ठाईस जीबी का स्टोरेज मिल जाता है। अब इसी रेंज में आपको ओप्पो पैड एयर भी मिलता है। इसमें डिस्प्ले तो ज्यादा अच्छी है, टू के आईपीएस डिस्प्ले है, बट रैम आपको केवल तीन जीबी मिलती है और स्टोरेज को भी अपग्रेड कर सकते हो। तो अगर आपको रैम बहुत ज्यादा नहीं चाहिए तब ये एक अच्छी चॉइस हो सकता है इस बजट में, बट इसमें बैटरी बैकअप कम और डिस्प्ले थोड़ी सी छोटी मिलती है। ऑल्दो इसी रेंज में सैमसंग का गैलेक्सी टैब ए सेवन भी मिलता है, उसमें केवल तीन जीबी रैम है। अगर आप सैमसंग लवर हो तभी इसको कंसीडर करना। इन दोनों से ओनर पैड एक्स एट ए ज्यादा अच्छी चॉइस है। बारह हजार के बजट में ये तीन बेस्ट टैबलेट मिलते हैं आपको। इन तीनों में से रियलमी पैड टू वाईफाई वाला variant one of the best choice है। इलेवन पॉइंट फाइव इंचेस की एक सौ बीस हर्ट्ज वाली टू के डिस्प्ले है, एंड्रॉइड थर्टीन पे काम करता है, Helio G six nine nine chipset है और सबसे अच्छी बात छह जीबी रैम मिलती है, एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज के साथ, तिरासी सौ साठ एम एच की बैटरी है, तो बैटरी बैकअप भी आपको तगड़ा मिलेगा। एक साल की वारंटी बाईस हजार से ज्यादा लोगों ने रेट करा है, तेरह हजार के बजट में अनबीटेबल चॉइस है। ऑल्दो इसी रेंज में ओनर पैड एक्स नाइन मिलता है जिसमें चार जीबी रैम, एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज है, बैटरी बैकअप भी कम है, इसीलिए अच्छी चॉइस नहीं है। और रेडमी पैड एसई भी मिल जाता है, बट ध्यान रखो उसमें केवल एफ एच डी डिस्प्ले, तो डिस्प्ले अच्छी नहीं है। ऑल्दो एट जीबी रैम, एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज उसमें भी मिलता है, परफॉर्मेंस वाइज सही है, डिस्प्ले वाइज अच्छा नहीं है। लेनोवो टैब एम टेन भी मिल जाता है जिसकी स्क्रीन साइज छोटी है और बैटरी बैकअप भी कम है, तो उसको भी मत कंसीडर करना। All together Realme pad two बहुत अच्छी चॉइस है, जरूर कंसीडर करो। लिंक डिस्क्रिप्शन में, हमारी एफिलिएट लिंक से जरूर बाय करना, कोई पेड प्रमोशन हम चैनल पे नहीं करते। बीस हजार के बजट अगर आपको फाइव जी टैबलेट ही चाहिए, Lenovo tab M ten five G को कंसीडर कर लो। टेन पॉइंट सिक्स इंचेस की टू के डिस्प्ले, स्नैपड्रैगन सिक्स नाइनटी फाइव processor है, छह जीबी रैम है, एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज है, सतहत्तर सौ एम एच की बैटरी है, एक साल की वारंटी, दो सौ साठ से ज्यादा रेटिंग्स है, अठारह हजार में आराम से मिल जाएगा। स्क्रीन इसकी बहुत अच्छी है, स्मूदर परफॉर्मेंस है, स्टाइलस का भी आपको सपोर्ट मिल जाता है। ऑल्दो इसी प्राइस रेंज में बहुत सारे लोग Samsung Galaxy tab A nine plus को सजेस्ट करते हैं, चार जीबी रैम के साथ जो आता है, मैं उसको बिल्कुल भी नहीं सजेस्ट करूंगा। उस टाइम के बाद स्लो हो जाएगा, अच्छे से काम नहीं करेगा, डोंट कंसीडर इट. बीस हजार के बजट में ओवरऑल बढ़िया टैबलेट चाहिए तो ये तीन चॉइसेस आपको मिलती है। इन तीनों में से one plus pad go best choice है, वाईफाई और फोर जी सिम दोनों वेरिएंट में आता है। इलेवन पॉइंट थ्री फाइव इंचेस की आई केयर डिस्प्ले है, टू पॉइंट फोर के रेजोल्यूशन के साथ, हेलियो जी नाइनटी नाइन प्रोसेसर है, एट जीबी रैम है, एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज है, आठ हजार एम एच की बैटरी है, एक साल की वारंटी, फोर पॉइंट फाइव स्टार रेटिंग, ग्यारह सौ से ज्यादा रेटिंग्स है, उन्नीस हजार के बजट में करंटली अवेलेबल है। डिस्प्ले और कलर्स एक्सीलेंट मिल जाएंगे, रैम रोम का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है, कैमरा भी इसमें बहुत अच्छा मिल जाता है और बैटरी बैकअप भी इसका डिसेंट है। इसी रेंज में आपको Samsung Galaxy tab A nine plus मिलता है, फाइव जी टैबलेट है, बिल्कुल मत कंसीडर करना, पहले ही बता चुका हूँ, उससे अच्छी choice tab M ten five G है। सैमसंग गैलेक्सी ए एट भी मिल जाता है जिसमें छोटी डिस्प्ले है, रैम रोम भी आपको कम मिलती है, बैटरी बैकअप भी कम मिलता है, तो उसको भी मत कंसीडर करना। लेनोवो टैब योगा इलेवन बहुत सारे लोग बोलते हैं अच्छा है, बट ये पुराना हो गया। स्पीकर और डिस्प्ले तो अच्छी है, बट रैम रोम कॉम्बिनेशन कम है, बैटरी बैकअप भी कम है, इसको मत कंसीडर करना। बीस हजार के ही बजट में अगर आपको टॉप ब्रांड से टैबलेट चाहिए जिसमें आपको पेन का सपोर्ट भी मिल जाए, then Samsung Galaxy Tab six lite बहुत अच्छी चॉइस है। टेन पॉइंट फोर इंचेस की डिस्प्ले है, ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, चार जीबी रैम है, चौसठ जीबी स्टोरेज है, सात हजार एमएच की बैटरी है। एक साल की वारंटी के साथ साथ सत्ताईस सौ से ज्यादा लोगों ने रेट करा है। बीस से इक्कीस हजार में आराम से मिल जाएगा। ऑफर लगा लोगे हजार दो हजार रुपए और कम हो जाएंगे। डिस्प्ले बहुत अच्छी है, कलर्स बहुत अच्छे हैं, बैकअप भी बहुत अच्छा मिलता है और टॉप ब्रांड की तरफ से आता है। ऑल्दो इसमें मेजर कॉन है, इसमें चार जीबी रैम मिलती है, आज नहीं तो कल इसमें प्रॉब्लम आएगी आएगी। इसी में पेन सपोर्ट के साथ लेनोवो टैब एम इलेवन को भी आप कंसीडर कर सकते हो, एक अच्छी चॉइस बन जाता है क्योंकि एट जीबी रैम मिल जाती है, एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज मिल जाती है, तो ज्यादा स्टोरेज आपको मिल जाएगा, तो इसको कंसीडर कर सकते हो, बहुत अच्छी चॉइस है। अभी भी टैबलेट में कोई भी डाउट है प्लीज कॉल।